हेलो फ्रेंट्स स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल अल्रेडी एक्जिस्ट में आज हम आपको एक ऐसी जगह बताएंगे जो बेहत हॉंटेड है जी हाँ फ्रेंट्स हम बात कर रहे हैं मेक्सिको के डॉल्स आइलेंड की किसी जमाने में ये बेहत कुप्सृत हुआ क करता था लेकिन आज यहां गुडियों का डेरा है जी हां मेक्सिको सिटी के दक्सिम में जोची मेको कनाल में एक छोटा सा थ्वीप है जो की 2001 के बाद काफी चर्चित हो गया और वजह थी डरावनी गुडिया यह त्वीप ला इसला डेला म्यूनेकस नाम से मशूर है बले ही यह तुरिस्टों के बीच आकरस्ण का केंदर बना हुआ है लेकिन बेना गायट के यहां घूम पना नामुमकिन है अलाकि सरकारी दस्तावेजों में से हांटेट करार नहीं दिया गया है लेकिन स्थान यह लोग बताते हैं कि पेड़ों पर लड़की दर्जनों गुडि गुंती है तो आएए जानते हैं इसके पीछे की कहानी लोगों के मुताफिक इन गुडियों में एक छोटी बच्ची की आत्मा है जिसकी रहस्यमें तरीके से मौत हो गए थी 2001 तक इस जवीब का केरटेकर डॉन जूलियन सेंटाना ब्रेरा था वह इस जगह पर अकेले रहत थी लेकिन जूलियन उसे बचाने में नाकाम रहे वहां के इस्थान ये लोग कहते हैं कि बच्ची की मौत के बाद एक गुडिया भी बैती हो ही आई जूलियन ने इसे बच्ची की गुडिया समझ उसे पेड़ पर लटका दिया और ऐसा भी कहते हैं कि जूलियन के नुसर उसे एक के बाद एक कई गुडिया मिलती चली गई वह बच्ची की आत्मा की सांती के लिए उसे पेड़ पर लटकाते गए अलाकि लोगों का मानना है कि जूलियन को इस बच्ची को बचा नहीं पाने का बहुत बड़ा पस्थावा था तान ये लोग बूत प्रित में ज़्यादा विश्वास करते हैं लोगों के अनुसर जिस जगह पर बच्ची की मौत हुई उसी जगह जूलियन भी रहस्यमी तरीके से मर गया था ऐसे में लोगों का विश्वास और बढ़ता गया उनका मानना है कि गुडियों ने यहां उसका कोर्शनल अलेडी एक्सिस्ट जय हिंद